ओम नमस्षिवाय मैं हूँ एस्प्लोजर केम सिनौ और मैं अपने यूटूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ मासिक राशिफल अर्थात अगस्त महीना कैसा आप लोंगों का बीतेगा आईए हम समझते हैं इससे पहले इस मन्त का जो गोचरिये वेवस्ता है इसको समझ लिजे और जो न्यू वीवर्स है न्यू सब्सक्राइबर है वो नोट कर ले जो मेरा राशिफल होता है इसलिए इसको लगन के आधार पर ही देखिएगा और अगर आपको लगन नहीं पता है तो आप हमारे नीचे दिये गया कुणली एक्सपर्ट के लिंक को क्लिक किजिए और वहाँ पर इस सौफ्टवेर इस एप को मोबाइल एप को डाउनलोड कर लिजे और अपना जब इसमें एंटर करेंगे तो आपको लगन भी बता देगा कि आपका लगन क्या है या कोई भी एस्ट लॉजिकल सौफ्टवेर में आप वैल्यू को डाल दीजी अपना डेट ऑबर्थ टाइम ऑबर्थ प्रेस ऑबर्थ और आपको आपका एसेंडेंट या लगन पता चल आती है तो उसका जो लगन है मतलब वो खुद है और उसके बारे में मुझे जानकारी देखना है तो लगन कुंडली का ही महत्तो है उसमें चंदर कुंडली नहीं देखा जाता है क्योंकि चंदर कुंडली मन को बताता है सूरी कुंडली कॉंफिडेंस को बताता है लगन कु पे ही देखना चाहिए और लगन फल इसलिए मैं बताता हूं इस महीने वैसे तो तेवहारों का मौसम है तीन अगस्त को रक्षा बंदन होगा और बाकी भी एक के बाद एक तेवहार आते जाएंगे पाश तारिक को श्री राम जन्म भूमी पूजन भी है और इसके बाद कृष्ण जन्वास्टमी स्वतंतरता दिवस और भी बहुत सारे फेस्टिवल इस महीने पढ़ने वाले हैं ग्रहों के आधार पर देखा जाये तो कुछ प्लैनेट अपना राशी परिवर्तन करेंगे जहां पर सूर्य अपना राशी परिवर्तन सिंग राशी से ये चेंज कर करक से चेंज करके ये सिंग में पहुंच जाएंगे वहीं दूसरी और जो सेनापती हैं अर्थात मंगल वो मीन से राशी परिवर्तन करके मेश में चले जाएंगे तो इस प्रकार राशी परिवर्त राजा का और सेना पती का होगा इसके अलावा दो और प्लैनेट है जिसमें शुक्र शुक्र का राशी परिवर्थन एक अगस्त को ही होगा और ये अपने 100 राशी छेतर अरथात शुक्र का जो अपना घर है जिसमें ये पंच महापूरुष योग बनाय के हैं मालववे नाम क वहां से ये निकल कर व्रिशब से निकल कर ये मिथुन में पहुँचेंगे और केवल सत्रा दिनों के लिए ये मिथुन में रहेंगे और सत्रा दिन के बाद ये पुना कर्क में आ जाएंगे और कर्क में जब ये पहुँचेंगे उस समय सूर्य का राशी परिवर्तन कर्क से स राशी परिवर्तन करेंगे और राशी परिवर्तन करके ये करक में चले जाएंगे और कुछ ही दिनों के बाद इनका पुना राशी परिवर्तन होकर ये सिंग में पहुंच जाएंगे सोला सत्रा अगस्त के आसपास इनका फिर राशी परिवर्तन होगा और ये पुना पंचम में या आप ये कई ये सिंग राशी में पहुंच जाएंगे तो इस तरीके से ग्रहों का मुवमेंट लगातार चेंज होगा और इस महीने में गुरू, केतू, शनी ये अपना कोई रा में और शनी मकर में रहेंगे तो मेजरली देखा जाया तो चार प्लैनेट जो हैं यानि राजा, सेनापती, डैत्ते गुरू, शुक्र और साथ में जो कुमार कहा जाता है बुद्ध, इन सभी का राशी परिवर्तन होगा और बाकी प्लैनेट्स जिनका मैंने बोला जैसे च इनका राशी परिवर्तन होता है तो यह बेसिक की चीजे थी जो सभी को जानना चाहिए अब हम स्टार्ट करते हैं एक करके हर लगन वाले जात्कों पर इसका कैसा प्रभाव कर होगा अब हम बात करेंगे देवगुरू ब्रस्पती की मीन राशी के बारे में कैसा यह पूर का महीना अर्थात अगस्त महीना कैसे बीतने वाला है तो देखिए सबसे पहले मैं बता दू कि जो आपका लगनेश है अभी आपके लगन पोजिशन से दशामस्थान पर है और गुरू का दशामस्थान पर केतू के साथ बैठना एक तो आपके जॉब के लिए काफी अच् से यहाँ पर दिखाई दे रही है अगर आपका लगन मीन लगन है तो निश्यत रुप से अभी आपके सक्सेस के लिए किस टाइप के सक्सेस की माय बात कर रहा हूं जॉब में या अगर आपके रोजगार अच्छे नहीं चल रहे थे तो रोजगार में ये विर्दी करने व के साथ यूती करना अपने आप में स्रिष्ट माना जाता जहां पर देवगुरु ब्रसपती चारगुना शक्तिशाली हो जाते हैं और शक्तिशाली होने के कारण ये अत्यधिक चारगुने रेट से आप ये कह दीजे फोर टाइमस फास्टेर रिजल्ट ये प्रोवाइड क के लिए सर्विस्रिष्ट है आपको पता होगा गूरु की पांचवी द्रिष्टी भी होती है सात्वी भी होती है और नौवी द्रिष्टी होती है तो आई हम चेक करते हैं पांचवी द्रिष्टी कहां पर पड़ रही है तो गूरु की पांचवी द्रिष्टी मंगल पर प पसा हुआ था तो यहां पर धन निकालने के लिए एक अच्छा प्रियास आप कर सकते हैं लगन में और गोचर में यह सक्सेस्फुल है लेकिन एक्जेक्ली क्या होगा आपकी जनम कुल्ली बताएगी लेकिन गोचर में कम से कम 50 प्रतिशत तो यह आपके धन लाब को कराने के लिए ततपर है गुरु की जो सातवी द्रिष्टी है वो अपने न्यूट्रल प्लैनेट बुद्ध की राशी पर पड़ रही है और वहां पर राहु की उपस्तिती रहे की तो राहु एक सेपरेटिंग प्लैनेट है अला कि राहु अपने मित्र में है और गुरु की की जब यूती रहेगी वो टाइम आपके लिए अच्छी रहेगी जहां पर मांसिक रूप से जो चिंताएं थी वो खतम हो जाएंगी माता के स्वास्त में सुधार देखने को मिलेगा और सात में आप पर अगर किसी ने कोई निगेटिव आरोप लगाए थे तो उल्टा उस राजनीती कराता है कहां पर बैठा है चतूरत अस्थान पर देख का रहा है अपने दशम अस्थान को राजनीती का कारक जो होता है राहू होता है तो राहू का दशम अस्थान पर द्रिश्टी डालना आपको राजनीती से संबंदी जो भी लोग जुड़े हुए हैं उनके रोग अस्थान पर पड़ रही है जहां पर 15 अगस से पहले पहले तो ये बहुत खराब रिजल्ड देगा आपके गुपत शत्रों को बढ़ाएगा आपके रोग को बढ़ाएगा अगर आप डाइबिटिक पेशेंट हैं तो उसमें और जादा शुगर लेवल इंक्रीज करने की कोशिश करेगा लेकिन 15 अगस के बाद जैसे ही सूर्य अपना राशी परिवर्तन करके आपके लगन से रोग में पहुचेंगे वो टाइम होगा जहां पर आपके लिए एक अच्छा रिजल्ड सामने दिखाई देगा अब हम बात करते हैं मंगल प्लैनेट का देखें अगल जो है सेनापती जिसे कहा जाता है इसका भी राशी परिवर्तन 15 अगस्त को हो रहा है 16 अगस्त को हो रहा है तो 15 अगस्त तक तो ये अच्छा रिजल्ड देंगे आपके लगन में ही बैटे हैं और चतुर्त द्रिश्टी से सुकस्तान को देख रहे हैं धन का मालिक कुछ विवादों के बाद क्योंकि ये शत्रु द्रिश्टी से देख रहा है इसलिए कुछ विवादों के बाद आपको धन की प्राप्ति ये कराएगा और साथ में जब ये राशी परिवर्तन करके खुद अपने घर में पहुँचेगा तो यहाँ पर रूचक नाम का करेगा और साथ में चोट चपेट लगना दुरगटनाय कराना क्योंकि शत्रु राशी पर इसकी द्रिश्टी पड़ेगी और अश्टम में अगर शत्रु राशी पर द्रिश्टी पड़ेगी तो निश्यत रूप से कुछ शत्रु आप पर थोड़े टाइम के लिए हावी ह हो जाएंगे और माइनर एक्सिडेंट का भी योग बनाएगा जो कि 16 अगस्त से वास्तिविक्ता में क्या होगा वह आपकी जो लगन कुडली है लेकिन गोचर में तो यह पचास प्रतिशक प्रयास करेगा और यही कुडली एक्सपर्ट के मोबाइल एप को बनाने का एक मे गनरल प्रोडिक्शन दे देते हैं लेकिन आपके ऊपर क्या होगा यह जो मासिक राशिफल है आप अगर मेरे पेड़ क्लाइंट है या फ्री लाइफ सेशन में मेरे से बात कर चुके तो आप पर कैसा यह व्यक्त होगा यह पूरा महीना कस्टमाइज आपके लिए कोचर को मिलाकर और आपका बड़ डीटेल मेरे पास तो एवलेबल होगा तो जो मैंने साफ्ट्वियर डेवलप किया है उसमें दूनों का रिजल्ट करके एक्कूरेसी लेवल भी रहेगा और अगर गलत आ रहा है तो वहाँ पर रिपोर्ट करने का ऑप्शन होगा कि आप रिपोर् पर आपके लिए अत्यांत लाब अप्रत है एक तो भाग्य का मालिक धन में जा रहा है तो भाग्य से धन आना मीन लगन वाले जातकों के लिए एक शुब संकेत हैं शुक्र की बात करते हैं शुक्र आपके लगन में वैसे तो अभी मालव नाम का पंच महापूरिश योग बनाए हैं लेकिन एक अगस्त को जैसे इसका राशी परिवर्तन होकर ये मिधुन में चले जाएंगे वहाँ पर राहू और शुक्र की यूती होगी तो राहू वैसे भी धोखा देना जूट बोलना एक निगेटी प्लैनेट है ही राजनीती का कारक है और साथ में शुक्र क के साथ जब यूती होगा तो निशित रूप से आपको उन इस्तरियों से दूर रहना चाहिए जो आपके चरित्र को बदनाम करने की कोशिश करेंगे तो ऐसे आपको सचेत रहना चाहिए यहाँ पर शुक्र एक इस्तरी प्लैनेट है राहू के साथ कंजूगेट हो जाए त तो इस्तरियों से बहुत जादा निगेटिव राजनीती के शिकार आप हो सकते हैं आपको बचकर रहना चाहिए हाला कि शुक्र बहुत टाइम तक तो नहीं रहने वाला मितुर में लेकिन 17 अगस्त को जैसे इसका राशी परिवरतन होगा यह आपके पंचम में आ जाएंग तो दूतिय स्थान और अश्टम दोनों का जो मालिक होकर चतूर्त में जाएगा तो यहाँ पर आपके माइंड में कुछ टेंशन यह डेवलप करेगा संतान से आपको निगेटिव निराशाई हाथ लगेगी संतान आपको दुख दे सकते हैं और आपको कुछ ऐसी चीज़ होंगी जिससे मानसिक प्रतारणा आपको जहिनना पड़ सकता तो शुक्र का राशी परिवर्तन चाहे वो मिथुन में जाए चाहे वो करक में जाए दोनों ही कंडिशन में यह निगेटिव एक निगेटिव अपने राहू के साथ जब इसका मिलन होगा वहाँ पर करेगा औ आपके दो अगस्त को ही राशी परिवर्तन करेगा और अभी यह मिथुन में है और मिथुन से राशी परिवर्तन करके यह करक में जाएगा और करक चंद्रमा की राशी है हलाकि चंद्रमा जो है बुद्ध को कभी शत्रू नहीं मानता है लेकिन जो बुद्ध है वो चंद् प्रमा के घर में जब बुद्ध जाएगा तो एक प्रकार से देखा जाए कि बुद्ध तो बुद्ध को ऐसा लगेगा कि मैं तो शत्रू के घर में चला गिया हूं और शत्रू के घर में जाने के करण माता को मानसिक तनाज देना माता के अस्पताल पर करच करा देना यह प्र मित्र राशी में रहेगा और लगनेश का मित्र है तो विद्यारती वर्गों के लिए 15 गस तक का टाइम बहुत अच्छा है प्रेम प्रसंग के लिए भी ये टाइम अच्छा है और यहां पर हर द्रिष्ट रिकोर्ड से देखा जाए सूर्य का पंचम में उपस्तित होना मित् अच्छा है लेकिन इसकी द्रिष्टी शनी से पढ़ रही और शनी भी क्या स्वग्री हो गए तो शनी से सूर्य की द्रिष्टी होगी तो पिता-पुत्र के बीच में मद्वेद होना पहले भी बताया था और अब सूर्य जो होगा आपके लगन भाव से 17-16 अगस्त को आप अप्लाई करना चाहते हैं पियार के लिए अगर आप विदेश में रहते हैं और इफ यू विश्टी अप्लाई फॉर पर्मानेंट रेसिदेंसी और सिटिजन्शिप यू कन अप्लाई द्यूरिंग ट्रांजिशन ऑफ सनी लियो चंद्र राशी तो जैसे ही चंद्र म चुका है और शनी का जो गोचर है आपके इंकम में सो अगरी है तो इसलिए इंकम में कुछ विश्ट डिले तो करा देगा लेकिन निगेटिव नहीं करने वाला है अब हम देखते हैं आपके लिए ये हफ़ता कौन कौन से दिन आपके लिए अच्छे हैं तो पांच अगस् और बाइस अगस्ति ये आपके लिए अच्छे टाइम रहेंगे कौन से टाइम खराब रहेंगे 6,8,13,23 और 27 अगस्ति ये एक निगेटिव तिथियां हैं इस समय आपको जादा से जादा यलो कलर पहनना चाहिए जादा से जादा ओरेंज कलर पहनना चाहिए और ग्रीन कल जिससे पॉजिटिवटी आपके शरीक में बनी रहें तो ये था पूरा राशीफल मीन लगन वाले जातकों के लिए और जाते जाते बता दें कि जिन लोगों ने क्योंकि महादेव जी की कृपा से महादेव जी के दिन ही एक लाइफ सेशन किया गया था और उसमें बहुत अच्छा रिस्पॉंस आने के कारण इसको अब हर रविवार को हम लोग प्रस्तुत करते हैं कुंडली एक्सपर्ट के चैनल पे और मोबाइल एप पर भी रहेगा और जिसका अपडेटेड वर्जन 1.3 कल लाउंच हो जाएगा तो उसमें चैटिंग की भी सुविदा होगा मोबाइल एप डाउनलोड कीजिए मोबाइल एप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा आपको दिया यहां पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और लिंक को डाउनलोड करके आप मोबाइल एप को पहले सेफ कर लिजिए प्ले स्टोर से और उसके बाद